आज Grand Vitara में विद पियानो फिनिश फ्रेम हमने Woodman extreme 4.0 360 bird view system install किया है with four G B RAM, sixty four G B internal memory. ये हमारा 360 व्यू है इसमें। ये हमारे टू डी मोड्स आ जाते हैं, front, back, right and left camera, जिसमें आपको शो करता है। आगे बढ़ते हैं और उसके जो और फीचर्स हैं वो मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा।
360 के अंदर जो आपको ग्रिड लाइंस दिख रही हैं बैक कैमरा में, वो आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हो। इसमें मैं ऑफ भी कर सकता हूँ इसको, इसकी जो कलर है वो मैं चेंज कर सकता हूँ। इसको मुझे ब्रॉड लाइन चाहिए, नैरो लाइन चाहिए, उस हिसाब से भी कर सकता हूँ चेंज। तो ये कम्प्लीटली कस्टमाइजेबल होता है। इसमें जो रेड लाइन आ रही थी वो नहीं आ रही थी, वो मैं डिसेबल और इनेबल उसे भी कर सकता हूँ। और इसमें आपको ऑटोमेटिक टर्न इंडिकेटर का भी फंक्शन मिल जाता है। अब राइट इंडिकेटर पे आपको राइट व्यू शो करेगा थ्री डी में। अगर आप टू डी भी कर सकते हो इस व्यू को अपने हिसाब से। और मैं लेफ्ट इंडिकेटर दूंगा तो मेरे को ये लेफ्ट व्यू दिखाएगा। इसको मैं क्लोजअप व्यू भी कर सकता हूँ, टू डी व्यू में भी आ सकता हूँ, जैसा मैं चाहूँ उस हिसाब से कर सकता हूँ। ये इंडिकेटर मोड है थ्री डी का, वो भी इसमें काम करेगा। जब वीडियो चल रही है फिर भी लेफ़्ट मैंने दिया, लेफ़्ट आ गया, उसे हटाऊंगा तो वीडियो पे चला जाएगा। मैं राइट इंडिकेटर दूंगा तो ये राइट पे चला जाएगा ऑटोमेटिकली। तो आप किसी भी फंक्शन में हो स्टीरियो के अंदर, वो आपका थ्री डी मोड वर्क करेगा इंडिकेटर वाला। इंडिकेटर आपने दिया हुआ है, आप उसके बाद भी थ्री डी मोड में अपना चेक कर सकते हैं कि आपको देखना है कि कितना व्यू मुझे बाहर मिल रहा है, कितना स्पेसिंग मुझे मिल रही है। तो काफ़ी यूज़फुल फीचर रहता है पार्किंग के टाइम भी। और इस थ्री डी व्यू के लिए मैं अपनी कार भी चेंज कर सकता हूँ, जो मुझे थ्री डी व्यू में कार दिखती है। इसमें काफ़ी सारी कार्स दी होती हैं, मोर देन हंड्रेड कार के ऑप्शंस होते हैं इसमें। तो आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं कि आपके अगर सेडान है तो सेडान में कौन कौन से ऑप्शन है, एस यू वी हो गई, हैचबैक हो गई, या आपकी एम पी वी है, हर तरह की कार आप कर सकते हैं। मैं इसमें अभी एस यू वी डाउनलोड कर रहा हूँ। फिर जैसे ही डाउनलोड हो जाएगी मैं कार को सिलेक्ट करके उसका कलर भी अपने हिसाब से चेंज कर सकता हूँ, वो मैं आपको शो करता हूँ। ये अराउंड फाइव टू टेन सेकेंड्स लेता है, डिपेंड अपॉन इंटरनेट कनेक्टिविटी। एक बार कार मॉडल डाउनलोड हो जाएगा। अब मैं सेटिंग्स में जाके अपनी जो मैंने कार डाउनलोड करी वो सिलेक्ट करूँगा और उसका मैं कलर चेंज करूँगा। मैं इसको वाइट कलर पर सेट कर रहा हूँ और मैं अब बैक करूँगा, ये मेरा वाइट एस यू वी में चेंज हो गई है। जैसा मेरा कार है वैसे ही लुक देगी।
और मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर इसमें ये है Wireless CarPlay का, जिसमें आपका जो आईफोन है वो आपका कनेक्ट हो जाता है थ्रू कारप्ले। ये वायरलेस फंक्शन करता है। इसमें आपके ऐप्स वगैरह आ जाते हैं, जैसे WhatsApp हो गया, आपको मैसेज आते हैं वो रीड आउट करके बता देगा ये। और इसमें आप रिप्लाई भी सीरी के थ्रू, आप वॉइस के थ्रू कर सकते हैं। इसमें आपका यूट्यूब म्यूज़िक या आपके अगर स्पॉटिफाई है वो भी आपका इसमें वर्क करता है। और इसमें कोई अलग से आपको ऐप नहीं डालना पड़ता कारप्ले में, जो आपके फ़ोन में ऐप पड़े हुए हैं ये उसी के अकाउंट के थ्रू आपका जो म्यूज़िक होगा वो प्ले करेगा। और इस वीडियो में म्यूज़िक म्यूट करा गया है फॉर यूट्यूब पॉलिसीज़।
एंड आपके फ़ोन पे कोई कॉल्स आते हैं वो भी आपको इसमें शो कर देते हैं। सिर्फ मेरे फ़ोन पे कॉल आ रहा है तो वो शो हो गया और मैं यहाँ से अपने स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल से इसको रिसीव भी कर सकता हूँ। उसका वॉल्यूम वगैरह भी यहाँ से इजीली कंट्रोल हो जाएगा। अगर आप डेकलाइन करना चाहें आप डेकलाइन भी कर सकते हैं। ये कारप्ले में हो रहा है, Stereo का ब्लूटूथ फंक्शन नहीं है, ये हमारा कारप्ले वाला कॉलिंग फंक्शन है। इसमें आप सीरी के थ्रू कॉल भी कर सकते हैं। अगर आप जैसे बोलते हैं कॉल दिस नेम लेके तो वो आपको कॉल भी कर देगा। और कारप्ले के अंदर आपके जो स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल्स हैं वो भी वर्क करते हैं। वॉल्यूम हो गया, ट्रैक का हो गया, नेक्स्ट फॉरवर्ड, ये सारे आपके जैसे वर्क करते हैं वैसे ही इसके अंदर भी करते रहेंगे। और अगर आप इसमें अपना मोड चेंज करना चाहते हैं, इसमें मोड भी चेंज हो जाता है। जैसे ब्लूटूथ आ गया, अगर आप दोबारा रेडियो आ गया, ऐसे ही आपका ब्लूटूथ पर चला जाता है। ये आपके मोड्स होते हैं जो ऐप्स को ऑटोमेटिकली स्विच करता रहता है। ये DSP इक्वलाइजर है, इसमें आपको मल्टीपल बैंड्स मिलते हैं। ये हमारा फील्ड का सेक्शन आ जाता है और इसमें आपको सराउंड साउंड मिल, भी मिलती है। और ये हमारा इसमें बेस का ऑप्शन आ जाता है एनहेंस करने का। ये हमारा सबवूफर के लिए यूज़ होता है अगर कार में आपके सबवूफर लगा हुआ है।
और इसकी डिस्प्ले हमारी twelve eighty P H D display है और डे टाइम में भी काफ़ी ज़्यादा ब्राइटनेस है, कोई ज़्यादा ग्लेयर नहीं आ रहा, मतलब क्लियरली दिख रहा है बैक सीट से भी, साइड सीट से भी। और यूट्यूब पर इसमें टेन टेन एट्टी पी का प्लेबैक मिल जाता है जो कि फुल एच डी प्लेबैक होता है। और इसमें वीडियो आपके हाफ स्क्रीन पे प्ले हो जाती है। आप कोई दूसरा ऐप अपना सेकंड जगह लगाना चाहें वो भी कर सकते हैं। मतलब हाफ स्क्रीन पे आपकी वीडियो चल रही है, हाफ स्क्रीन का आपका जैसे नेविगेशन हो गया या कोई और ऐप हो गया वो भी ईज़िली चल जाता है।